धारा 370 की वजह से कश्मीर की बेटियों को दहेज के लिए अगर प्रताडित किया जाता था तो वहां की बेटियों के पास कानून का सहरा नहीं था क्यूंकि इन्होंने धारा 370 लगाई कश्मीर में अगर बेटियां प्रदेश के बाहर ब्याही जाती थी तो उनके पैत्रिक संपत्ती पर उनका धिकार समाप्थ हो जाता था क्यूंकि इन्होंने धारा 370 लगाई कश्मीर में अगर 14 साल से कम उम्र की बच्ची का थारा साल से कम उम्र की बच्ची का ब्यार अचा दिया जाता था तो उसे कानून का संरक्षन नहीं मिलता था क्यूंकि इन्होंने धारा 370 लगाई आज जो भगगए हैं सदन से उनसे कहना चाहती हूँ कि इस देश में ना थारा 370 लोटेगी इस देश में कभी भी पंडितों को रलिव सलिव गलिव का भमकी पोई देने वाले बचेगा नहीं आज कई यहां पर बेहने उपस्थित हैं जो वहां से अपनी आक्रोश को और गाहुल जी के प्रतिसमर्थन को व्यक्त कर रही है 84 के दंगों का विवरंड सुनकर गिरिजा टिक्पू का विवरंड सुनकर और मैंने स्वयम ध्यक्ष जी मनिपूर के मुख्यमंत्री से बात कर त्वरित रूप से वहां पर लोग पकड़े जाएं ना सिर्फ इसका वहां पर निवेदन किया बलकि वो लोग पकड़े गए मैंने उनसे पूछना चाहती हूँ जो चले गए उन्होंने कहा वो राजिस्थान गए है और राजिस्थान में क्या हुआ महदे है गिरिजा टिक्पू को तो नब्बे के दशक में आरी से काट दिया गया था भीलवारा में 14 साल की लड़की के साथ सामोहित बलातकार होता ह इस सदन से दो महिला एंपी उस परिवार से मिलती है बच्ची जब जिन्दा थी गैंग रेप के बाद महदे उसे काटा जाता है फिर उसे भटी में डाल दिया जाता है ये इन महिला सांसदों का वक्तव्य है कि जिस बच्ची को 14 साल की उमर में जब जीवित थी गैंग रेप के बाद भीलवारा राजिस्थान में काटा गया जलाने के लिए फैका गया उसका मात्रे का हाथ बट्टी के बाहर छूट गया था मैं आज पूछना चाहती हूँ अध्यक्ष महुदे ये आज जो जो जोर जोर से चिला रहे है न्याय की गुहार इन्होंने तब नहीं लगाई जब साट साल की एक महिला का पश्चिम बंगाल में उसकी नाती के सामने गैंग रेप लिए कोट में केस लंबित है इनका दिल नहीं दहला और पूछ रहे थे कि मनिपूर के बारे में आप नौर्थीज के बारे में नहीं जानते जिन्होंने प्रस्तावना की उनसे कहती हूँ नल्ली का मैसिकर हुआ पांच मिनिट के लिए कॉंग्रेस के एक मेत्री गई लेकिन इनका क्या रुख था तब दो हजार बारा में तरुन बुगोई जी ने स्वैम वक्तव्य दिया है कि दंगे हो रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस की केंडर की सरकार ना ट्रूप्स दे रही है ना इंटेलिजन्स दे रही है कोक्रा जार की बात करते हैं कि मेरा वक्तव्य नहीं है तब के कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री तरुंगोगोई का वक्तव्य है